अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ ये kabab की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये kabab बहुत ही टेस्टी बनते हैं और बहुत जल्द बन जाते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। और आगे वीडियो में देखते हैं ये kabab की रेसिपी कैसे बनती है। यहाँ मैंने गोश्त को अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम इसमें हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे, वन टीस्पून सॉल्ट ऐड कर दें वन टीस्पून, और रेड चिली पाउडर ऐड कर देंगे हाफ़ टी स्पून। आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कीजिएगा। और जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड कर देंगे हाफ़ टी स्पून। यहाँ मैंने लहसुन, हरा धनिया और पुदीना लिया है कटा हुआ, और साथ में मैंने हरी मिर्चें लिए हैं, वो भी ऐड कर देंगे वॉश की हुई तीन से चार। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए सभी पाउडर मसाले और सभी हरा धनिया और पुदीना, हरी मिर्चें अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। यहाँ मैंने roasted chana लिया है। अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे, एक फ़ाइन सा पाउडर बना लेंगे। यहाँ देखिए गोश्त को अच्छे से मैंने ग्राइंड कर लिया है। अब हम इसे ऐड कर देंगे roasted chana powder one tablespoon add करें। इससे काफ़ी ज़्यादा ही क्रिस्पी और टेस्टी kabab और कोफ्ते बनते हैं। इसमें ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स कर लें। ये देखिए, आप चाहे तो थोड़ा सा सॉल्ट सॉल्ट ऐड कर लें आप अपने हिसाब से, और इसे अच्छे से मिक्स करके ढककर रख देंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए। पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम हैंड्स पे थोड़ा थोड़ा oil अप्लाई करेंगे और थोड़ा थोड़ा kabab का मिक्सचर लेते जाएंगे और राउंड शेप देते जाएंगे। ऐसे ही हम सारे kabab बना लेंगे, kabab या कोफ्ते, और इसे फ्राई कर लेंगे। गैस की फ्लेम को ऑन कर लेंगे, पैन या कढ़ाई को गरम कर लें, oil हीट कर लें। अब हम इसमें ध्यान से एक एक पीसेस ऐड करते जाएंगे, तीन से चार ही ऐड करेंगे एक बैच में, और ऐसे ही टर्न करते हुए उलट पलट कर लाइट गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। ये देखिए ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसे निकाल लेंगे। ऐसे ही हम सारे kabab बनाते जाएंगे और फ्राई करते जाएंगे। बहुत ही ईजी सी रेसिपी है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। ये देखिए kabab अच्छे से फ्राई होने लगे हैं। अब हम इसे निकाल लेंगे। आप इसे रोटी या पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। साथ में आप दाल के साथ सर्व करें। यहाँ देखिए सारे kabab फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसे सर्व कर लेंगे। आप इसे रोटी या पराठे के साथ सर्व करें। लीजिए बनकर तैयार है kabab. आप ये kabab को रोटी या पराठे के साथ सर्व करें, साथ में दाल के साथ सर्व करें। ये kabab बहुत ही टेस्टी लगते हैं दाल के साथ। अगर आपको खट्टी दाल की रेसिपी चाहिए तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप चेक कर सकते हैं। और ये और ये kabab की रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thank you so much for watching my video. अल्लाह हाफिज़।